MX Moto Electric Cruiser Bike, Launched, भारतिय बजार में इलेक्ट्रिक वाहनों की दिमान के साथ ही लगातार नए मॉडलों की संख्या भी बढ़ रही है। प्रमुक एलेक्ट्रिक वाहन निर्माता कंपणी MX Moto ने अब बजार में अपनी नई क्रूजर एलेक्ट्रिक मोटर साइकल MX Moto M-Solar को लॉंच किया है। आकर्शक लोक और दमदार मैटरी पैक से सजी इस बाइक की शुरू आती कीमत एक लाख थानवे हजार रुपे एक्स शोरूम तेकी गई है। कमपणी इस बाइक के साथ 8 साल या 80,000 किलोमीटर तक की वार्टी भी दे रही है जिसमें इलेंट्रिक मोटर और कंट्रोलर पर 3 साल की वार्टी शामिल है। कमपणी का दावा है कि इस बाइक की मजबूत मेटल बॉड़ी किसी भी रोड कंडिशन पर बहतर परफॉर्मेंस के लिए डिजाइन की गई है। इसमें राउंड शेप हेडलेंप के साथ लेड लाइटिंग और सिंगल पीस सीट मिलती है। एम शेप हेंडल बार और कमफर्टेबल राइडिंग पोजिशन इस बाइक को एक बहतर क्रूजर बनाने में पूरी मदद करते हैं। देखने में ये बाइक कई अन्या आइस क्रूजर बाइक्स की याद दिलाता है। फ्यूल टैंट के नीचे बैटरी और इलेक्टरिक मोटर कमपार्टमेंट मिलता है जिस पर बड़े लेटर में M16 लिखा हुआ है। इसे सिल्वर बैक्ग्राउंड के साथ हिंजन का फील देने की कोशिश की गई है। बाइक के बीच का हिस्सा पूरी तरह से कवब है और पिलन राइडर्स के लिए उचा बैकरेस भी मिलता है। जो की पावर आउटपुट को रिजनरेटिंग ब्रेकिंग सिस्टम के साथ 16 प्रतिशत तक बढ़ाता है। यदि आप दिल्ली में रहते हैं और इस बाइक को यहाँ पर चार्ज करते हैं तो कमपनी के दावे के अनुसार इसकी बैटरी को चार्ज होने में 1.6 यूनित बिजली खपत होगी। इस हिसाब से यदि और सतन प्रती यूनित पांच रुपय का खर्च माना जाए तो एक दशमलव 6X5 इकुल्स एक रुपय का खर्च होगा और आप सिंगल चार्ज में 160-220 किलो मीटर तक के ड्राइविंग का मज़ा ले सकेंगे। मिलते हैं ये फीचर्ज है, MX Moto M16 में कमपणी ने 17 हिंच का वील दिया है, इसके अलावा कमपणी ने इसमें एजस्टिबल रेसिंग मोटर साइक की टाइप सेंट्रल शॉक अब्जवर भी दिया है, ट्रिपल डिस्क ब्रेक सिस्टम से लेसिस बाइक में लेड डाइरेक्श अन बोर्ड नेविकेशन, अन राइट कॉलिंग, ग्लूटूट कनेक्टिविटी और साउंड सिस्टम जैसे फीचर्ज मिलते हैं वीदियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेर करें और सब्सक्राइब जरूर करें